हलो फ्रेंज मैं कविता सेथी आज दुबारा के पास हेल्थ समधान में एक ऐसी वेजटेबल लेकर आई हूँ जिसको काटने से आखों में आसु निकलाते हैं ठीक सब्जे दोस्तों अनियन्स आज हम अनियन्स यानि की प्यास के बारे में बात करेंगे आज किल प्यास के दाम आस्मान छुड़ रहे हैं लेकिन क्या लोगों ने इसे खाना छोड़ दिया नहीं क्योंकि ये एक टेस्ट एंहांसर है और साथी साथ हेल्थ एंहांसर भी तो सुनते हैं इसके फायते अच्छा प्यास खाने से हमारा हार्ट स्ट्रॉंग रहता है और इसमें काफी कौंटिटी में कृटैशन भी पाया जाता है जो हमारे हाइबलेट प्रेशर को कंट्रोल करता है Dandruff हो जाने पर प्याज के रस को oil में मिलाकर लगाने से बाल soft हो जाते हैं और dandruff भी खतम हो जाता है प्याज में anti-inflammatory गुन होते हैं और इसमें calcium और magnesium पाया जाता है इसलिए ये हमारे bones को strong बनाता है और arthritis में काफी helpful होता है अगर हमें कोई maddumakhy काट ले तो तुरंद प्याज का रस उस पर लगाने से उसका जहर खतम हो जाता है प्याज में vitamin C है और ये हमारे immunity को boost करता है इसमें antibacterial properties पाय जाती है इसलिए ये हमारी gut health के लिए बहुत अच्छा है प्याज में sulfur पाया जाता है जो एक antioxidant है और ये colon, stomach और prostrate cancer से हमें बचाता है प्याज में काफी fiber है इसलिए ये हमारे intestines को साफ रखता है और constipation से बचाता है इसमें iron, folate और vitamin B6 भी है जो हमारी body में red blood cells और metabolism को boost करता है diabetes control करने में प्याज काफी helpful होता है इतने सारे गुनों के कारण प्याज को एक super food माना जाता है चमतकारी नुसके अगर किसी को fever या cold cup है तो उसके room में आदा प्याज काट कर रखने से सारी infection प्याज अपनी ओर कीच लेता है और दूसरों को infection से बचाता है यानि की air purifier अगर बहुत गर्मी हो तो बाहर लू में जाने से पहले प्याज प्याज रखने तो आपको लू नहीं लगे प्याज काटने से 15 मिंट पहले प्याज को छिल के समेट पानी में डाल कर रख दे फिर काटने पर आपकी आँखों में आसु नहीं आएंगे Precautions कच्चा प्याज खाना सबसे best है लेकिन जिसको कच्चा प्याज सूट नहीं करे वे ना खाए कच्चा प्याज खाने के बाद सौन मूँ में रख ले जिससे आपकी मूँ की back smell ना आए Onions Humans के लिए जितने beneficial है उतने आपके pets यानिकी dogs या cats के लिए हानिका रख इसलिए प्याज को pets से दूर रखे आज के लिए सिर्फ इतना ही Please like, share और subscribe करना मत भूलना मैं आप से फिर मिलूँगी और vegetables के benefits को लेकर तब तक keep smiling and stay healthy